अगर ये भी कोई लगाना चाहे जिसकी इच्छ है इसके पास पेसे नहीं है तो आप बगरू आके हमारे से ये ले सकते हम फिरियों आपको दे देंगे हमारी तरफ से पक्षियों की सेवा जानों की सेवा में इन्होंने अपना योगदान सर्व स्रेस्ट दिया है इनका ये सब्सक्राइब करें अपने इस नहीं कडम से एक नहीं वीडियो में स्वागत है आप सभी का सो दोस्तों आज हम थोड़ा रात के टाइम कुछ अच्छा कारे कर रहे हैं कि पक्षियों के लिए ना पानी के लिए परिंडे लगा रहे हैं क्योंकि सभी को अभी के लिए सबसे ज्यादा से ज्यादा और उनके लिए अच्छा हो सकते हैं वो बेजवान जानवर है वो बोल नहीं पाते लेकिन हम समझ तो सकते हैं इंसान होने के नाते तो हम लोगों ने इतने परिंडे इखटे किये हैं और अभी हमारे सारे दोस्त लोग लगाने के लिए रड़ी टेबल पर वो हमारे सबसे ज्यादा मोटिवेस्ण वाले इंसान है इनकारियों के पीछे निकाहात और सभी होगे सबसे ज्यादा हम इनी से मोटिव हूए हैं यह हमारे मारक दर्सके इन चीजों के मामले में तो हम इनका बहुत ही दिल से दन्यवाद गरते कि इन्होंने मतलब ही इसमें थोड़ा तार ही है कुमार के दुकान पर हंडी मिल जाएगी आपको सभी से निवेदन है कि 47 टेमपरेचर में सभी अपना कुछ ना कुछ चे थोड़ा योगदान दे अच्छा काम है क्योंकि बेजुबान पक्सियों के लिए हम कुछ ना कुछ तो करी सकते इस गर्मी के सीजन में यहीं बहुत ज्यादा टेमपरेचर चड़ जाता है आज की टाइम पर 47 डिगरी तो बहुत ज्यादा प्यास लगते है आप लोगों को भी लगती है तो इनको तो आरम से लगी सकते क्योंकि बहुत छोटे से जीव होते ही है कि अपने मेरे इसाफ से अडियम लगा रहे हैं बहुत ही हमें यह काम करके बहुत है आज के टाइम में मुझे नहीं लगता किसी के पास इतना समय है कि वह पक्सियों के लिए समय निकाब आज कर लिए जेके प्रिंडा दे सभी एक दूसरे के से दे के मतलब मोटिवेशन हो प्रिंडा लगा देते हैं उसके बाद यह पानी इसमें डालती नहीं है वह पानी ऎसे पड़े रहते पानी को ब्रिंडा लगे उसमें हर दूसरे दिन पानी बरे जरूर यह बहुत विस्चेश द्यां रही है अच्छी बात की बाई-असाब ने तारु से करी अट लोग मैं हाई लाट गरो तारुन है तो यह बाद जरी पंडाल सकते जो भी है इसके कोई ज्यादा पैसे नहीं लगते कोश्टली मेरे इसाफ से बहुत कम रेट है इसकी बस थोड़ा साफ समय निकाल के थोड़ा सा पैसे बचा के बस यह इतना सा काम और कर दो इनके साथ कोई अगर यह कोई लगाना चाहे जिसकी इच्छ है उसके पास पैसे नहीं है तो आप बगरू आके हमारे से यह ले सकते हम फिरियों को यह आपको दे देंगे हमारी तरफ से आप यहां के परेंड़ ले जाए और यह पस उपक्स यह लिए दाना पातर यह ज़रूर भी नहीं है कि आपको दूर जाना पड़े आपके घर के पास भी पेड़ है सत्त है वहीं पर पानी का इस तप रख सकते हैं और कि अपना योगदान सर्व स्रेस्ट दिया है इनका यह कदम एक उज्वल भॉष्य के आने वाले समय में नव यूकों के लिए बहुत अच्छा मैसेश दे रहे हैं आज की यूग में तुर यूवा फोन में बीजी रहते हैं कभी किसी की पास टाइम नहीं इतना जिसमें हमको यह उजाकर करें अपने इस नहीं कदम से तो हम इनके से दिल से ते दिल से धन्यवाद देते हैं दोस्तों हमने हमारा काम पूरा कर लिया है आप लोगों से निवेदन है कि आप भी पेड़ के उपर पानी के मठके लगाएं ताकि पकसी पानी पीशेगे और दाना पात्र लगाएं ताकि इनको थोड़ी बहुत मदद मिल सकें ये वीडियो यहीं पेश हमाप्त करते हैं मिलते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो में और ये वीडियो ज़्यादा तर लोगों को शेयर करना ताकि लोग ये काम के लिए प्रोचाइत हो बहुत बहुत धन्यवाद आप सभी का ये वीडियो देखने के लिए तब तक के लिए झाल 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 झाल